खबरों में बात करते हैं राजधानी जैपूर की जहां पर गराम मानगट खोक वाला बस स्टेंड पर जैपूर आगरा राष्टी राजमार्ग पर वेद रोड की रोसिंग कट नहीं है और ज्यादा जानकारी के लिए सीधे जैपूर से सववादाता पुरुसुत्तम करूख करते हैं पुरुसुत्तम वेद रोड की रोसिंग ना होने से रोजाना यहाँ पर कोई ना कोई बड़े हादसे होते रहते हैं इस पर क्या कहेंगे आप जैपूर आगरा राष्टी राजमार्ग शंख्या 21 पर बस्चिवकंट छेतर के मानगट खोकावाला पर रोड क्रोश दो हजार साथ से लेकर दो हजार उन्निस तक के आगड़े अगर देखे जाएं यहां के तो पच्पंदुर घटनाई हो चुकी हैं जिसमें 25 लोग अपनी जान भी गवा चुके हैं इस पर क्या कहेंगे जी राना जी मैं आपको बताना चाहूँगा 2005 से पहले जैपूर अगरा राष्टी राजमक शंक्या के दो लाईनी था 2005 के बाद में इसको फोर लाईन कनवर्ट कर दिया गया जिससे बीच में डिवाइडर हो जाने के वज़े से एक रूड से दूसरी रोड के पाद जाने के लिए रोड क्रोशिंग कट होना ज़रूरी है लेकिन 2005 के बाद में यहाँ पर वेद कट नहीं होने की वज़े से ग्रामीनों वे इस्तानी निवाशियों ने यहाँ पर अवेद रूप से कट बना लिया जिससे पुलिस रिकोर्ड के अनुसार यहाँ पर 55 सड़क दुरगटना है हो चुके जिसमें करीब 25 लोगों की मोत वर 35 से लोग ज्यादा घायल हो इसके लाओ मैं राना जी आपको और बताना चाहूंगा कि करीब शेकडों सड़क आस से भी जहाँ पर उनका पुलिस रिको का यहाँ पर दोरा हो चुका है लेकिन इसका कोई समदान नहीं निकाल पाए इस पर क्या कहेंगे आप जी राना जी मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर जो इसे आग्रा रोड को जो समवर्दक कर गिये टोलं कंपली जे एमटी पील जो और जो नेशनल हाइवे को जो अधिकारी भी यहाँ पर दोरा कर चुके हैं लेकिन केवल दोरा करते हैं कागजों में फाइले चलाते हैं लेकिन जो जमीनिस्तर पर जो कारवाई होनी चीए जो वेद कट बनना चीए अभी तक कोई भी उचित कारवाई नहीं है और मैं आपको बता दू यहाँ की इस्तान समर्दक कंपनी जीमटी पीले उनके कानों में जू तक नहीं रेखती और आए दिन सड़कास्य होते हैं जी राना जी शुक्रिया प्रोसुत्तम तमाम जानकारी साजा करने के लिए